फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlog में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो जो पंडित कल तक ये बोलते नहीं थक रहा था गुनगुन को कि ध्रुव तुम्हारा पति है और समर राधिका का पति है, वही पंडित आज दो घंटे में गुनगुन को ले जाने के लिए उसे समझा रहा है और फिर से पट्टी पढ़ा रहा है कि समर तुम्हारा पति है भाई और कोई नहीं। यहाँ ध्रुव की मम्मी जब पैर दबाते थक नहीं रही है। वाह भाई वाह ध्रुव की मम्मी, इसलिए जादू करवाई है गुनगुन के ऊपर ताकि तुम्हारा बैठ के पैर दबाती रहे। तो पैर दबवाना है जब, तो मैं ध्रुव की मम्मी से एक चीज़ पूछना चाहती हूँ, ये ना तुम्हारा मायका है ना ससुराल, यहाँ किस लिए पड़ी हो? अपनी बहू को उठाओ और अपने घर जाओ। अपने जहाँ पति रहता है, पति है भी कि नहीं कि पति को भी डिवोर्स दे दी, पति के पास रहो अपनी बहू को लेके, क्योंकि अभी तो पंडित को खुद ही आपने कहा कि अब मेरे बेटे का घर बस रहा है, बहुत मुश्किल से बस रहा है। तो जब बेटे का घर मुश्किल से बस रहा है तो बहू को उठाओ, अपने बेटे को लो और जाओ अपने पति के पास जहाँ पहले रहती थी। समर के घर में क्या ससुराल बना के रखी हो? और यहाँ पे पंडित जिसको अपनी बेटी के किडनैपिंग होने का बड़ा डर है, तो वो तो चाहता है भाई कि मैं गुनगुन को जल्दी से लेके जाऊँ और उनके हवाले करूँ, और वो भी ठीक करके। अरे भाई पंडित, एक चीज़ आपको बोलना चाहूँगी, जब आपके ब्रह्मानंद भैया ने आपको बोल दिया था कि ये सब करो मत, ये सब करने से, इसके पचड़े में पड़ने से पुलिस के डंडे पड़ेंगे, तब ये आपको सतर्क हो जाना चाहिए था, इनके तीन लाख बीस हज़ार के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए था। पर आप, आप तो आप हैं, आप तो करोगे ही, क्योंकि आपको अपना पावर, अपना ये सब मिरेकल्स दिखाना था। लो दिखाओ, ऐसा दिखाए हो कि अभी तुमको पता नहीं क्या क्या होना पड़ेगा और अभी कहाँ क्या दबेगा, अभी तुम्हारा ये भी ठीक नहीं है। तो यहाँ पे तो पंडित को देख के मुझे ज़्यादा हंसी आ रहा है, क्योंकि पंडित जो हालत कर रहा है ना, ऐसा लग रहा है जैसे पंडित खुद ही इनके चक्कर में आके भूल जाएगा कि उसकी बीवी कौन है, उसके बच्चे कौन है, उसका घर का पता क्या है। तो इसलिए पंडित को तो मैं एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगी कि गुनगुन को ठीक कर सकते हो तो ठीक करो, नहीं तो तुम्हारे जादू का जो असर है वो तो दो तीन दिन में तो उतर ही जाएगा। वेट करो, अंकित को बोल दो भाई उसकी जो सास है ध्रुव की मम्मी मुझे लेके आने नहीं दे रही है, सीधा खुद ही जाओ और गुनगुन को टान के लाओ, नहीं तो दो तीन दिन वेट करो, जब असर कम हो जाएगा अपने आप उसको पता चल जाएगा कि उसका पति है कौन। रोज़ तो जादू करने जा, जाओगे नहीं, रोज़ जादू करने जाते हो पंडित, तभी तो उसमें जादू का असर है, इसीलिए तो वो खाली बोल रही ध्रुव मेरा पति है। और यहाँ पे समर बाबू जिनको अपने फ्लैट की ज़्यादा चिंता पड़ी है, इसीलिए वो चाहते हैं कि गुनगुन वापस आ जाए। तो देखते हैं कौन जीतता है और कौन हारता है। यहाँ ध्रुव की मम्मी जीतती है, ले जाने देगी, या यहाँ पंडित जीतता है जो गुनगुन को लेके ले जाएगा। तो चलिए, इसका ब्लॉग अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नहीं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।